वेल्कम टू माई चैनल लॉजिक पार्ट शाला तो स्टार्ट करते हैं जोग्रफी की यानि हमारी जोग्रफी वर्सिस दोनों चल रही है साथी साथ विकॉज यही टॉपिक जो है वो जोग्रफी के भी है और यही टॉपिक ईवेस से भी आते हैं तो आपकी एक चीज से दो चीज की तैयारी आराम से हो जाएगी ठीक है और काफी इवेस के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं तो आप वीडियो पूरी देखिए का सारी वीडियो से कि इससे पहले की वीडियो नहीं देखी तो जोग्रफी की प्लेलिस में जाके वहां से सारी वीडियो आपको मिल ज करते हैं कि आदर्भूमी से मतलब क्या है हमें पहले तो यह जानना जुरूरी है ठीक है फिर उसके बाद पढ़ेंगे कि आदर्भूमी जो है वो टोटल कितनी है कौन-कौन सी इंडिया में है क्योंकि क्वेशन वहां से जादा पूछा जाते हैं तो उसे पढ़ने से पहले पहले हम यह जान लेते हैं कि आदर्भूमी होता क्या है तो वह चेतर जो इस्थाई और स्थाई रूप से जल से कुछ समय तक धका रहता है या फिर आप कैसे हो कि हमेशा दल-दली आकार में प्रतीत होता है इसके अंदगर जील, नदिया, डेल्टा, एशुरी आदी को शा है तो बुछ एरिया है वो दल-दल आकार का हो जाता है अम बात करते ही तो हमने पड़ा कि आदर्भूमी होता क्या है विश्व में अगर हम बात करें पद्यावरण के दस्थिच है 1971 में इरान के रामसर रामसर इंडिया में नहीं है नां सुनने से तो ऐसा लग रहा होगी इंडिया में बटी इंडिया में नहीं है यह कहां पर है इरान में है इरान के रामसर नामकिस्थान पर एक सम्मेलन हुआ था जिसके देद्ध आद्भूमियों को सनक्षन की बात कही गई थी पर यह भी आप यह कह सकते हो कि अगर आप वन्यजीव जन्दू होगो अगर कि आद्भूमियों को भी सनक्षन देने के लिए कानून बनाया जाए और उसी के तहद वर्तमान में पूरे विश्व में कितनी आद्भूमी जेतर है इसको ध्यान रखना क्वेशन यही पूछा जाएगा कि पूरे विश्व में टोटल आद्भूमी जेतर कितने है तो 2165 औ कि पूरे विश्व में आद्भूमी जेतर है 2165 2165 भारत में 26 है और पहला भारत में जो बना था आद्भूमी जेतर वो 1981 में बनाएगा था जबकि सम्मेलन कब हुआ था 1971 में हुआ था ठीके तब भारत की कुछ important आद्भूमी जेतर देख लेते हैं कौन-कौन से हैं जैसे कि फर्स्ट चिलका जील केवला देव राष्ठी हुद्यान हरीके जील लोक्तक जील सांबर जील बुलर जील कांजली जील पंजाब में ये भी रोपर जील भी पंजाब में भीतर करने का वन चेतर उडीसा तो इसके अंदर का जो है आपकी नदी भी आ सकती है लेक्स यानि ज भी 亞सुटर तो सब इनके अंडर में आ सकते हैं ठीके तो बालत में हैं तो तो लेकिन हुमने उस में से कुछ इम्पोर्टेंट बढ़े जहां से इकरती बन सकता है कि लिधा निमन में से कौन इक हो है वह आदिर्भूमी चेतर है तो आपको कोई एक option में आदिर्भूमी व पढ़ना है मेंगरोव बनस्पति काफ़ी इंपोरशन टॉपिक है और हम इसे छोड़ देटे किसे चोड़े पलंदेल्स को पढ़ने में साधा ध्यान देतें बड़े वाली मेंड़ेंस आपको ऺंब द्रेट से शोटा से बड़े से बड़े बड़े टॉपिक पढ़ाये जाएंगे तो मेंग्रोब वनस्पति क्या होती है देखे आपने कभी देखा होगा आपने बच्पन में कुछ पेड़ ऐसे होते हैं जिन पे कुछ लटकी रहती हैं उनके शाखाएं भी ऐसी होती हैं हमें लटकी लटकी प्रतीत होती है ना जिससे लाइक यह पर ऐसे पेर जरूर मिल जाते हैं कि इनके पेर सो होतीmeye शांखाएं से नीचे लड़की विए होती है और जमीन में मिले वी होती है यह ठीक. इनहीं कहते हैं मेंग्रो वनसपति! तो आप थोड़ा सा पढ़ते हैं इसके बारे में यह वनस्पतियां सामानेता समुदर के तटिये और डेल्टाई भागों में अधिक पाई जाती है क्योंकि इन वनस्पतियों के लिए कुछ भोगले विशेष्टाई जरूरी होती है यह वनस्पति वही उउक सकतेइं जहां पर विशेष्टाई पाई जाएंगे जैसके पानी के अधिक मातरा होनी चाहिएрал मायदाब कौन सा पानी चाहिए खा रहा पानी चाहिए फर्स्ट ऑफ ऑल ठीक है उसके बाद वहाँ की जो भूमी है वो कैसी होनी चाहिए दलदली होनी चाहिए थर्ड है कि पानी की मातरा कितनी होनी चाहिए वहाँ पे 1000 mm से 3000 mm तक और तापमान होना चाहिए नॉर्मल टेंपरेचर जितना होता है 25 तो 35 डिगरी सेलसियस तो इन सारी परिस्तियों में वहाँ अगर गिल सारी की सारी परिस्ति हैं और ऐसा चेतर जहां पर पानी है दलदली भूमी है तो वहाँ पर मेंगरोब बनस पती इस तरीके से क्या होती है मेंगरोब बनस भी उच जाती है इसमें क्या होता है कि पेड़ की जो यहां पर शाखा मिल रहा होगा एक तो क्या मिल रहा होगा कि यहां से जो इसके तनों से nutrition जा रहा होगा वो बट रहा होगा सब जगह पे एक जो इनकी जड़े हैं जो इनकी शाखाएं आप कह सकते हो यह मिट्टी से मिली है तो यह मिट्टी से भी पोशकतत अपनी तरफ से खीचती है तो दो तरह से इस पेड़ को nutrition मिल जाता है इसके बाद हमारा आज का जो थर्ड टॉपिक है वो है प्रभाल भित्ती के बारे में सबी ने सुना है कि प्रभाल भित्ती क्या होती है सुना तो होगा ही ना प्रबाल भित्ती का नाम अगर पढ़ा भी नहीं है तो जानते हैं कि प्रबाल भित्ती क्या होता है देखिए प्रबाल भित्ती जो है वो समुद्र के भीतर पाय जाने वाला एक जन्तू है नाम से तो ऐसा लग रहा है कोई दिवार है भित्ती कोई लेय से हैं बप लए यह नहीं है प्रवाल जो है वो एक प्रकार का जो है वो जन्तु होता है जू समद्र में पाया जाता है इनका समुद्र में मौशूद दीप टथा चबूत्रों के ऊपर यह पाया जाते हैं मतला है समुद्र के भीतर ही यह मिलते हैं और 250 फिट की गहराई के बाद यह ना के बराबर पाए जाते हैं मतलब सिर्फ 250 मीटर तक की गहराई तक की यह मिलते हैं अब यह प्रवाल जो है वो प्रवाल भिती किस तरीके से बनाती हैं देखें जब क्या होता है जब सूरे की धूप इन पर पड़ती है जिसे सूरे की रोशनी जैसे प कह सकते हो कि एक पड़ार्त निकालते हैं जो केल्शियम कार्बोनेट होता है ठीके यह जो केल्शियम कार्बोनेट है इसका वो उत्सरजन करते हैं जब उन पर सूरे की धूप पड़ती है तो जिससे क्या होता है केल्शियम की जो दिवार होती है वो बन जाती है और यह बह क्या कर देगा केल्शिम कार्बोनेट की पूरी लेयर बना देगा नहीं थोड़ा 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 कर गे वह जो है वह अपना मल निकालता देगा मतलब केल्शिम कार्बोनेट निकालता रहेगा यह आपस में जमते जाएंगे एक दूसरे से मिलते जाहेंगे और ऐसा करते क करते-करते-बहुत हजारों साल तक मिलते personagem तो ये बहुत बोट बॉट बना लेंगे च्छेतर बना लेंगे और मतलब कि प्रवाल phral तरह से बनाए प्रवालों के द्यान रखना है कि लक्षदीप प्रवाल भित्ती का एक उधारन है तो आपने सुना भी होगा कि लक्षदीप पर कोई खेती नहीं की जाती वहां की भूमी केल्शिम कार्बॉनेट की है न क्योंकि वह प्रवालों के द्वारा बनाएगी वह हमा लक्षदीप के बारे में पढ़ा है जो उन्हें इनन जोग्रफी स्टार्ट करी थी तो आमने स्पेश्चली लक्षदीप और अंडमान निकुबर दोनों के बारे में पढ़ा था तो वहां से भी आप देख सकते हो इसके बारे में कि यहां पर खेती नहीं की जाती यहां का जो आप कह सकते हो इनकम है वो परेटन से ही होती है चीक है क्योंकि इसके चारोतर समुद्री समुद्र है तो काफी चीज यहां पर आप देख सकते हो घूमने आ सकते हो और वहां से इसकी इनकम होती है तो इससे ध्यान रहेगा तो बस यह तीन टॉपिक थे जो हमें आज प यह वीडियो इस काफी हेलफुल लग रहे हुए तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं ताकि उससे मुझे फीडबैक मिलता रहे है और चैनल को सब्सकाइब करना तो आपको बिल्कुन नहीं भूलना है उसको करने में और लाइक शेयर सब्सकाइब करना चाहिए आ झांक यू